Hello friends, welcome to my channel journey of life with me. तो आज मैं फिर आ गई हूँ एक और न्यू ब्लॉग के साथ और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा tasty एंड yummy pizza कैसे बनता है, कहाँ बनता है, ये मैं आपको आगे वीडियो में बताती हूँ। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। अभी मैं आई हुई हूँ जुबा सहानी पार्क के पास, जो हमारे Muzaffarpur में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। और ये जो भैया है, इनका स्टॉल द मयूर होटल है, जस्ट उसके ऑपोजिट में ही आपको मिल जाएगा। आप जाइए, ज़रूर विज़िट करिए, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। भैया के पास काफ़ी ज़्यादा tasty और yummy pizza के ऑप्शंस हैं और वहाँ पे सैंडविच भी आपको मिलते हैं। अगर आप भी मेरी तरह pizza lover और सैंडविच लवर है तो प्लीज़ आप यहाँ पे जाइए, विज़िट करिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। भैया बहुत प्यार से pizza बनाते हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करते हैं और बहुत ही प्यार से आप लोगों को खिलाएंगे। मुझे भी बहुत अच्छा लगा। मैं इनके पास थर्ड टाइम गई हूँ। मुझे मतलब इतना ज़्यादा इनका pizza पसंद आ गया है कि मैं हमेशा इन्हीं के पास जाती हूँ, मैं कहीं और जाती नहीं। जब भी pizza की बातें होती है कि pizza खाना है या pizza के बारे में मेरे को कभी भी मुझे pizza की याद आती है तो मैं भैया के पास ही जाती हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इनके बनाने का तरीका भी बहुत ज़्यादा अच्छा है और एक छोटे से स्टॉल पे ये इतनी अच्छी तरीके से बनाते हैं, इतनी सारी वैरायटी है इनके पास कि जब आप जाओगे खाओगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। आप जैसे कि देख रहे कितने अच्छे, बहुत पैशनेट है ये अपने काम को लेके और ये बहुत अच्छी बात है कि अपने काम को लेके भैया इतने ज़्यादा पैशनेट है कि इतने अच्छे तरीके से कर रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा yummy और tasty इनका pizza था, हम लोग ने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। बहुत ही अच्छे तरीके से बनाते हैं। एक तो बहुत ज़्यादा भर भर के ये पनीर डालते हैं, उसके ऊपर से इतना सारा चीज़ इन्होंने डाला, इतना सारा मोज़रेला चीज़ डाला कि मतलब खा के तो मज़ा ही आ गया। और वैसे भी जब मुंह में चीज़ जाता है तो हो हो क्या बताऊं, उसके टेस्ट मतलब मुझे सोच के ही मेरे मुंह में पानी आने लगती है, इतनी ज़्यादा मुझे tasty लगती है। तो आप लोग भी ज़रूर जाइए भैया के पास और इस pizza को ज़रूर ट्राई करिए। बहुत सारे ऑप्शन है भैया के पास pizza के, तो आप लोग जाइए उसे ट्राई करिए। मुझे पता है कि आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। जैसे मैं बहुत बड़ी pizza lover हूँ तो मुझे लगता है आप लोग भी अगर pizza को लेके बहुत ज़्यादा क्रेज़ी हो मेरी तरह तो आप भी ज़रूर जाओ, विज़िट करो। आप एक बार खाओगे तो फिर आप बार बार जाओगे वहाँ पे खाने के लिए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा भैया अच्छा बनाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे भैया भर भर के चीज़ डालते हैं और इतना ज़्यादा अच्छा, इतना ज़्यादा tasty है ना, मतलब स्मेल ही इतनी ज़्यादा अच्छी आती है कि कंट्रोल ही नहीं होता। मैं तो बार बार भैया से पूछी थी, भैया तैयार हो गया, भैया रेडी हो गया, भैया रेडी हो गया। भैया कहते हैं नहीं नहीं थोड़ा देर और रुकिए, थोड़ा देर और रुकिए। बट भैया इतनी अच्छी तरीके से बनाते हो, इतने अच्छे से बात करते हैं कि समय का आपको पता ही नहीं चलेगा और आप बहुत ही आराम से अच्छे से वहाँ पे उनसे बातें करते करते tasty और yummypizza का मज़ा लें। बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। प्लीज़ अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं और आप Muzaffarpur के रहने वाले हैं तो आप प्लीज़ जुबा साहनी पार्क के पास जाएं। वहाँ पे एक ही भैया हैं जो pizza stall पे बनाते हैं, द होटल मयूर, उसके ऑपोजिट में है भैया का स्टॉल। बहुत ही ज़्यादा ये tasty बनाते हैं, आप ज़रूर वहाँ पे जाएं, विज़िट करें और आप भी अपने पसंद के ढेर सारे pizza को बनवाएं और खाएं। और प्लीज़ मेरे चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो सिर्फ वीडियो देख के ना जाएं, प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और भैया के पास जाएं, अपने पसंद का pizza बनाएं, खाएं और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा भैया का pizza। Okay then, bye bye, take care.